हेलो स्टुदेंट्स वेलकम टू विकास इंग्लिस एकेडमी एंड टोड़े आम गोईंग टू टेज अथिंग आफ ब्यूटी सुन्दरता की वस्तु यह क्लास 12 में चैप्टर 4 है ओके तो चली सब से बहले जान लेते हैं इस में की पोईट के बारे में वाज जोन की गोजी पीटर रो मेंटेक पुएट जॉन की जो थे वह पेडिस रोमेंटेक पुएट थे ओल्भो फॉर्डवी एन सर्जन के डिएइड टो डिवोट इंसेल्फ होली तो इस एक फ्रेट रिघिस एके एक आपको पूर तरीके से पूट्री में समुकल करने का नि इन्होंने बनाय थे लाइस प्रिमेरियली इन इस गिफ्ट और उनिको एक तौफिक के रुप में प्रसुत करने का प्यास किया इन्होंने जितने भी कविताय लिखी है यह एक भाव से लिखी है और एक आकांचाओं से लिखी है नाम के कावे से लिया गया है यह एक गरीक लेजन्ट और यह जो पोह्म है एक ग्रीक लेजन्ट यानि गरीजन्ट यानि ग्रीक किवदन्टी पर अधारत है विच एंडीमियन, जिसका नाम है एंडीमियन, a beautiful young shepherd and poet who lived on Mount Latmos और यहाँ पे एक shepherd होता है, जो कि एक कवी होता है, वो Mount Latmos पर रहता है had a vision of Cynthia, अब उसको चंदर्मा की देवी Cynthia की दर्शन हुए थे जो कि Moon Goddess कहलाती थी, the enchanted youth is a sort to seek her out और उसको खोजने के लिए उसे आकर्शत होकर, enchanted का मतलब होता है उसे आकर्शत होकर इसको यह ढोड़ने चले गए so he wandered away, so he wandered away through the forest उसको ढोड़ने के लिए यह जंगल में जाते हैं and down under the sea और समुद्र में चले जाते हैं तो I hope इसमें आपको काफी चीज़े के लिए होई होगी, अब हम आते हैं इसकी पोएम पर लिखा है A thing of beauty is a joy forever, its loveliness increases, it will never pass into nothing less but will keep a bore quite for us तो यहाँ पर हमारे जो पोएट हैं, वो कहते हैं, A thing of beauty is a joy forever यानि thing of beauty जो होती है, वो हमेशा के लिए होती है, ठीके आनदे ही होती है, इसकी सुन्दरता हमेशा बढ़ती रहती है और यह कभी भी नगनेता यानि सुन्दा में नहीं बदलती, but will keep a bore quite for us और यह एक सांती भरे ठंडे छायदार इस्थान, मेठो सपने वाली नीद, यानि full of dreams and health और हमारा स्वास्त, and quite breathing और आराम दायक देने वरे जो सांस है, उसकी सम्वान यह होती है Therefore, on every morrow, we are breathing a flowery band to bind us to the earth इसलिए पृते एक सुबह, यहां morrow का रथ होता है, सुबह से पृते एक सुबह, we are breathing, breathing का मतलब होता है, गुथे हुए हम लोग गुथे हुए हैं, बंदे हुए हैं किसे? फ्लावरी बैंट से, एक फूलों के बैंट से, to bind us to the earth, जो हमें पृत्वी से जोड़ती है despite of despondence, despondence का मतलब होता है, निराशा, यानि इस निराशा के बावजूद, वो हमें जोड़े हुए है इन्हुमेंट डर्थ, अब यहां पे इन्हुमेंट डर्थ का मतलब होता है, अमान वी कमी अफ नोबल नीचर, नोबल नीचर यानि कि महान जो नीचर होता है, नीचर यानि प्रकड़ती होती है of the gloomy days, gloomy days यानि कि जो आवशाद भरे दिन होते हैं, जो हमारे दुखी वाले दिन होते हैं, उनको कहा जाता है of all the unhealthy and over-darkened ways, और जितने मी सहरे आस्वास्त और over-darkened का मतलब होता है, निराशा भरे तरीके जो होते हैं made for our searching, जिनको हम खोशते रहते हैं, yes, in spite of all some shape of beauty और इन सब के बावजूद, जो सुन्दरता है, ठीक है, उसका रूप हमारी उधास अंतर आत्माओं से नीरस्ता का आवरण, यानि जितने मी नीरस्ता होती है, या moves अवेदा पॉल, पॉल का मतलब होता है, जो आवरण हमारा होता है, ठीक है, फ्रॉम डार्क स्प्रेट्स, डार्क स्प्रेट्स जान लेते हैं, जितने भी अधेरी राते हैं, such as the sun and the moon, टेस, ओल्डन यंग, स्प्राउटिंग, शेड़ी बून, तो यहां पर ससे पहले जान लेते हैं, कि उसका आवरण जो उतार देते हैं, और इस पकार, सूर, चंदमा, पुराने युवा पेड, made for searching, साधान भेड़ों के लिए अंकुरत हुए पेड़ की छाय के रुप में वर्दान बन जाते हैं, अब आते हैं, इसके नेक्ट पेरग्राफ पे, for simple sheep and such as deferdles, तो यहां पर हमारे पोईट कहते हैं, कि simple sheep, sheep का यहां पर मतलब है भेड़ों से, और यहां पर deferdles क्या होते हैं, deferdles होते हैं, नर्गिस की फूल, with a grain world they live in, जिसमें हम लोग रहते हैं, okay, and, and a clear rills, clear rills, मतलब छोटी-चोटी नदियों की धाराएं, that for themself, cooling covert, जो कि एक, गिरिस रितू में, एक ठंड़क परदान करने वाला आस्तरय बना लेती हैं, which is rich sprinkling for the musk rose blooms, जहां में musk rose खिलते हैं, and such too, is the grandeur of the dooms, और इसके अलावा, we have imagined for the mighty dead, यानि की, जंगल की कटेली छाड़ों की बीच, पूर्ण रूप से कस्तूरी गुलाव की फूल बिखरे पड़े हैं, ये सबी चीजें हमारे जीवन को मधूर सांथ परसंचेत बनाती हैं, और प्रदाय का वैभाव, प्रदाय का वैभाव, यानि की, grandeur of dooms, जिसके हम अपने उन सक्तिसाली मृत को के लिए कलपना करते हैं, और सारी मनोहर कहाने जो हमने पड़ी हैं, या सुनी हैं, तो ये हमें क्या बताती हैं, ये हमें बताती हैं, ये हमें बताती हैं कि प्रदान करता है, जो हमें सुर्क के किनारे से अमर्द पिला रहा है, है तो यहां पर हमारी पोएम फिनिश होती है अब हम इसके कुछ जो वर्ड से उनको डिस्केस कर लेते हैं जैसे कि यहां पर लिखा हुआ है रिल्स तो फ्रेंट्स रिल्स का मतलब होता है स्मॉल स्ट्रेम चोटी धारा हैं और स्ट्रेट अब ब्रेक ब्रेक का मतलब होता है थिक मास आउफ फर्न यानि कि एक घना जंगर अब यहां पर कुछ और मेंग्स हैं जिसको हम तुर्ण हजार डिसकेस करेंगे जिसे यहां पर है लवलिनेस यानि बहुत प्यारा इंक्रेजिस यानि बढ़ना ब्रेथिंग का मतलब सांस लेना ओके मोरो यहां पर मोरो मतलब होता है मॉर्ण इन्यूमन डर्थ यानि अमान भी कमी डिस्पॉंडेंस का मतलब होता है निराशा फिर ग्लूमी डेस दुब स्प्राउटिंग यानि बढ़ना असल में यह पोएम हमें बताती है कि प्रत्वी वास्त्यक्ता में सुन्दर है और हमें प्रकिति का आनंद लेना चाहिए और कि संसार के सभी दुखों को भुला कर आई होग यह पोएम आपको जरूर समझ में आए होगी और आज की वीडियो में बस इतना ही ओके थेंक यू